नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम Sikander Ojha है और मैंने लगातार चार banking exam I B P S P O, I B P S R R B P O, R B I assistant and R R B clerk clear किया था। जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं वो मेरे बारे में नहीं जानते हैं, तो आप मेरे स्कोर कार्ड, बैंकिंग स्टडी से जुड़े वीडियो आप जाके इसी चैनल पे देख सकते हैं। लेकिन फ़िलहाल में मैं यहाँ पे मेरी लाइव ना आने की यही वजह थी, डायरेक्ट आपको मेरा चेहरा नहीं दिख रहा होगा। मैं डायरेक्ट टॉपिक लेके आया हूँ पीपीटी पे, क्योंकि interview के लिए टाइम बहुत कम बचा है। तो और वैसे भी ये टॉपिक की लिस्ट है, तो आपको कॉपी पेन लेके बैठना पड़ता, तो इससे बढ़िया मैंने खुद ही नोट्स बनाया टाइम निकाल के और पीपीटी पे वो प्रेजेंटेशन तैयार करके और आपको दी, दे दिया। केवल आप स्क्रीनशॉट भी लेते हैं तो आपका काम हो जाएगा। और इन एक आपको मोटा मोटा आइडिया दे दे रहा हूँ, मैं सारे टॉपिक अपने चैनल पे करवाऊँगा पंद्रह पंद्रह करके, लेकिन फ़िलहाल मैं इन्हीं टॉपिक्स से गारंटेड क्वेश्चन है, क्योंकि ये सारे के सारे जो टॉपिक्स मैं लेके आया हूँ based upon previous interview, teacher, अच्छे अच्छे टीचर्स से मैंने जो नोट्स बनाए थे और जो मेरा एक्सपीरियंस पहले का था और इस साल का सब कुछ मिला के ये 130 टॉपिक्स मैंने तैयार किया है और गारंटेड है कि इन्हीं 130 टॉपिक से वो आने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये क्वेश्चन। और अगर आप ये 130 टॉपिक तैयार करके जाते हैं तो interview पैनल मेंबर इन्हीं 130 में से घुमा फिरा के भले पूछ दे, उसका पूछने का तरीका अलग हो, बट क्वेश्चन इसी में से रहेगा, इतने की तो गारंटी है। तो ज़्यादा टाइम ना बर्बाद करते हुए चलिए स्टार्ट करते हैं वो 130 टॉपिक्स, ताकि आपको पता रहे कि कहाँ कहाँ से पढ़ना है। और मैं भी अपने इस चैनल पे थोड़ा थोड़ा करके वो सारे टॉपिक्स क्लियर करवा दूंगा। पहला स्केल ऑफ फाइनेंस, दूसरा ओपन मार्केट ऑपरेशन, तीसरा repo rate, reverse repo rate, इसी के साथ आप C R R, S L R ये सारे तैयार कर लेना। अगला मार्केट स्टेबलाइजेशन स्कीम। नेक्स्ट पे चलते हैं, how to fight inflation, आप इन्फ्लेशन से कैसे लड़ेंगे, सी आर आर में क्या बदलाव करेंगे, एस एल आर में क्या बदलाव करेंगे, ये सारी चीज़ें। Question number seven, marginal standing facility, incremental C R R, खास करके ये डीमोनेटाइजेशन के वक्त शुरू किया गया था जब C R R hundred percent कर दिया गया था, ये आपसे पूछा जा सकता है। Eight sector which control Indian G D P. Question number ten, negotiable instrument act eighteen eighty one, जिसके थ्रू, जिसके अंदर में चेक आते हैं, तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। डिजिटल पेमेंट सिस्टम जो हम लोग अब यूज करते हैं, गूगल पे, फ़ोन पे, ये सारी चीज़ें। नाच, नेशनल ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस, इसके बारे में पूछा जा सकता है। I am P S जो हम लोग हमेशा मोबाइल में यूज़ करते हैं, ये क्या होता है मैंने अपने पहले वाले वीडियो में ये बता रखा है, लेकिन फिर से आगे आने वाले वीडियोस में बता दूंगा इन सब के डेफिनेशन। 1991 क्राइसिस और रॉ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, ये दोनों एक दूसरे से जुड़े हैं, क्योंकि ये आया था तभी ये इकोनॉमिक रिफॉर्म्स आए थे उस समय। उस समय जो है एलपीजी आया था, इसके बारे में पूछा जा सकता है कि रॉ इकोनॉमिक जो रिफॉर्म्स है वो कैसे आया था, तो एलपीजी आया था। लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन, ये तीनों आप पढ़ के जाइएगा ताकि रॉ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स जो है इसी पे पूरा का पूरा डिपेंडेंट है। बैलेंस ऑफ पेमेंट क्या होता है, कंट्री का बैलेंस ऑफ पेमेंट पूछा जा सकता है। कॉप ट्वेंटी सिक्स इंडिया इसका मेंबर है या नहीं है, कॉप ट्वेंटी सिक्स का, इसके बारे में पढ़ लीजिएगा। सार्क मैं यहाँ पे बता नहीं रहा हूँ क्योंकि बताने बैठूंगा एक एक टॉपिक को तो बहुत लंबा लिस्ट, बहुत लंबा टाइम जाएगा और लिस्ट लंबी है, तो इसीलिए मैं केवल लिस्ट में वो जो टॉपिक्स हैं उन सबको बताते हुए आगे बढ़ रहा हूँ। जी ट्वेंटी मीटिंग, खास करके जी ट्वेंटी में इंडिया एक इंपॉर्टेंट रोल जो रोल है वो प्ले कर रहा है, तो ये सारे आप प्रिपेयर कर लेना अच्छे से। जी ट्वेंटी के बारे में अच्छे से पढ़ लेना, ये कब इस्टेब्लिश हुआ था, इसमें कितने कंट्रीज आते हैं, क्या क्या होती है चीज़ें, ये इकोनॉमी में क्या रोल प्ले कर रहा है, खास करके बैंकिंग से जुड़े हुए आप हर चीज़ को अपने तरफ से करंट अफेयर को ले सकते हैं। जो भी आप न्यूज़पेपर में पढ़िए उसको बैंकिंग में ज़रूर इंक्लूड करिए कि उसका इकोनॉमी में क्या रोल हो सकता है, बैंकिंग में क्या रोल हो सकता है, कोई भी करंट अफेयर हो। न्यूज़पेपर पढ़ने का यही तरीका है। अगला व्हाट इज़ बैंक, देखने में आपको छोटा क्वेश्चन लग रहा हो बहुत, लेकिन बहुत बड़ा क्वेश्चन है क्योंकि मैक्सिमम कैंडिडेट इसका एक आइडियल आंसर नहीं दे पाते हैं कि व्हाट इज़ बैंक, बैंक आखिर में होता क्या है। जाहिर सी बात है कि आप पीओ के तौर पे जा रहे हैं, आगे आने वाले टाइम्स में तो आप मैनेजर बनेंगे, तो how will you increase bank business. आपको फील्ड में रहना है और जगह पे रहना पड़ेगा, तो आप बैंक बिजनेस कैसे बढ़ाएंगे। Next scale of finance, lead banking scheme 1969 में आया था। मैं थोड़ा थोड़ा बताते जा रहा हूँ जहाँ मुझको टाइम मिलेगा क्योंकि लिस्ट बहुत लंबी है। लीड बैंकिंग स्कीम 1969 में आया था। किसान क्रेडिट कार्ड सुना तो आप सबने होगा, लेकिन इसको अच्छे से पढ़ लेना है। अगला how to recover NPA, मैंने पूरा का पूरा how to recover NPA पे पिछले वाले वीडियो में बहुत अच्छे से समझाया था, इसलिए मेरा वो पिछले वाला वीडियो जो है वो बहुत लंबा हो गया था। तो अगर आपको एनपीए से रिकवरी जानना है तो फिर मेरे पिछले वाले वीडियोज़ में जाके देख लीजिए, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने करवा रखे हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Shadow banking, role of banking in economy, Bharat bond E T F, twenty nine temporary mismatch, targeted long term repo operation write off, ये सारे बैंकर्स के लिए और जो कॉमर्स से रिलेटेड जो बच्चे हैं, एस्पिरेंट्स जा रहे हैं, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और उसके अलावा जो नॉन बैंकर्स है उससे भी पूछे जा सकते हैं, तो ये आप मत सोच के चलिएगा कि हमसे नहीं पूछा जाएगा, उनसे भी पूछा जाएगा, क्योंकि पैनल मेंबर के माइंड में कब क्या आ जाए कोई नहीं जानता। तो आप ये कम से कम आपको पता तो रहे, थोड़ा ही सही, पूरा आप अच्छे से उसका एक आइडियल आंसर ना दे पाओ, बट थोड़ा ही सही पता तो रहना चाहिए ना कि आपको उसके बारे में हल्का हल्का आइडिया है, ताकि उनको भी लगे कि आपको एक परफेक्ट बैंकर बनने जा रहे हो। आपको ये आपने ये नाम ही नहीं सुना होगा तो उनको लगेगा कि पता नहीं कहाँ से आ गया, ये मजबूरी में जॉब ले रहा है।
चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, जिनसे इन्फ्लेशन को हम कंट्रोल करते हैं, उसके बारे में पढ़ लीजिएगा। M C L R, marginal cost of fund based lending rate, जिस पे बैंक जो है वो लेंड करते, लेंड देती हैं, उधार मतलब देती हैं, तो ये है वो है, इसके बारे में आप लोग पढ़ लीजिएगा। इंसॉल्वेंसी इन बैंक्रप्सी, ये क्या होता है, ये क्या होता है, दोनों के बारे में है, दोनों एक ही चीज़ बट थोड़ा सा अंतर, थोड़ा सा डिफरेंस पड़ जाता है। तो ये insolvency, bankruptcy, capital account, current account, इन दोनों के बारे में मैंने अपने पिछले वीडियो में बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया है, जाके आप लोग देख लीजिए। अगला, लॉन्ग टर्म इरिगेशन फंड, ये क्या होता है, इसको कौन मैनेज करता है, इसमें क्या आता है, इसका फंडिंग क्या है, सब कुछ अच्छे से पढ़ लीजिएगा। C A R, capital adequacy ratio, इसके साथ साथ आप लोग सी आर ए आर पढ़ लीजिएगा, नाम भले नया लग रहा हो बट जरूर पढ़ के जाइएगा। Fiat money, recapitalisation bond, hair cut in banking, indemnifier, letter of credit, banker lion, ये सारे फिर से मैं बता दूं कि बैंकर्स के लिए और कॉमर्स से रिलेटेड जो भी एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग देख के जाइएगा। स्लिपेज, कोई भी जो स्टैंडर्ड एसेट्स होता है वो डाउटफुल एसेट्स या कुछ और हो जब बढ़ रहा हो धीरे धीरे तो उसको स्लिपेज बोलते हैं। Off balance sheet item, type of loan account, bill finance, right of appropriation क्या होता है, राइट टू सेट ऑफ क्या होता है, प्रोविज़न। मैं 52 क्वेश्चन तक पहुंच चुका हूं, तो ये टोटल 52 क्वेश्चन अभी आ चुका। चलिए नेक्स्ट पे चलते हैं। अंडर रिटर्न क्या होता है, difference between safe custody and locker. देखने में आपको दोनों एक जैसा लग रहा हो बट दोनों बहुत अलग होते हैं, दोनों में बहुत डिफरेंस है, ठीक है। स्टेगफ्लेशन, रिफ्लेशन, एगफ्लेशन, इन्फ्लेशन तो मैंने पहले ही आपको बता दिया था कि उसको पढ़ लीजिएगा। A L M, asset liability management क्या होता है, नोट एक्सचेंज पॉलिसी, इसके बारे में मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया था कि आप अप टू फाइव थाउजेंड रुपीज़ या ट्वेंटी नोट मैक्सिमम चेंज कर सकते हैं, तो ये ज़रूर पढ़ के जाइएगा। छोटी छोटी चीज़ें होती है लेकिन वो देखना चाहते हैं कि आपको बैंकिंग के बारे में पता है या नहीं है। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Types of risk in banking, total छः तरीके के रिस्क होते हैं बैंकिंग में। एक एज अ मैनेजर तो आप क्या क्या रिस्क होते हैं मैंने पिछले वाले वीडियो में बता रखा है, वो आप देख लीजिएगा। मुद्रा लोन, मुद्रा लोन वही जो एम एस एम ई के लिए लोन अभी चल रहा है, केवल आधार कार्ड और पैन कार्ड पे जो हमारे प्राइम मिनिस्टर है वो लोन दिलवा रहे हैं बैंकों से, तो वो मुद्रा लोन है, उसके बारे में पढ़ लीजिएगा। इसका एक परफेक्ट नेम ना, क्योंकि ये जो मार्केट में मुद्रा लोन के ही नाम से फेमस है, तो पैनल मेंबर भी आपको कंफ्यूज करने के लिए ऐसे ही पूछेंगे। मसाला बॉन्ड देखने में आपको बहुत अजीब लग रहा होगा बहुत, लेकिन ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इकोनॉमी में मसाला बॉन्ड। फाइनेंशियल इंक्लूजन क्या है इसके बारे में मैंने बताया था। सेल्फ हेल्प ग्रुप, गांव से ये आप मान के चलो कि ये गांव का बेस है। सेल्फ हेल्प ग्रुप जो है वो गांव के लोगों के लिए बेस होता है, क्योंकि उन वो एक अपना ग्रुप बनाते हैं कम से कम पंद्रह बीस लोगों का, जिसमें सारे मेंबर जो हैं वो कंट्रीब्यूट करते हैं और तरीके से वो एक, आप उसको एक छोटा सा बैंक भी बोल सकते हैं कि लोग अपने लेवल पे जाके खुद बैंकर बनते हैं और खुद से ख्याल रखते हैं कि उनका पैसा डूबने ना पाए। तो सेल्फ हेल्प ग्रुप ज़रूर पढ़ के जाइएगा अच्छे से। लोक अदालत एनपीए रिकवरी में एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है लोक अदालत। और बैंकर तो स्पेशली इसको पढ़ के जाएंगे, जो भी हमारे क्लर्क पे जो काम कर रहे हों या ऑफिस असिस्टेंट में जो भी लोग काम कर रहे हों कैशियर के तौर पे, उनसे लोक अदालत ज़रूर पूछा जा सकता है, तो आप ज़रूर पढ़ के जाइए। टाइप्स ऑफ चेक, चेक्स के टाइप, क्योंकि ये तो नॉर्मल कैंडिडेट्स भी पूछा ही पूछा जाएगा कि चेक के कितने टाइप होते हैं, उसमें उसमें से किसी भी चेक के बारे में पूछ लिया जाएगा कि इस चेक में कैसे पेमेंट करते हैं या कैसे नहीं पेमेंट करते हैं, सब कुछ। चलिए नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग, ये वै ये वैसे सेक्टर होते हैं जिनको प्रायोरिटी में रखा जाता है। आरआरबी के लिए सेवेंटी फाइव परसेंट और जो पीएसबीज हैं उनके लिए फोर्टी परसेंट, मतलब जिसका आप interview देने जा रहे हैं उसके लिए फोर्टी परसेंट रखा गया है। तो किस सेक्टर को कितना परसेंटेज दिया देना पड़ेगा पीएसबी को, ये आप अच्छे से पढ़ के जाइएगा पूरा। ये क्या होता है, कैसे होता है। इसमें वो होते हैं, वो सेक्टर होते हैं जिनको हम प्रायोरिटी देते हैं, जिनको लोन देना मजबूरी नहीं है, एक ज़रूरत है ताकि आप समाज जो है वो आगे बढ़ सके। अगला NABARD, SEBI, security exchange board of India, इन सब के बारे में आपको पढ़ना है। मैं वो सारे यहाँ पे टॉपिक क्लियर करवा रहा हूँ फटाफट। Quantitative tools versus qualitative tools, ये आरबीआई टूल्स अपना रिलीज़ करता है, तो इन दोनों में क्या डिफरेंस है, क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव, ये दोनों आप करके जाइएगा। Ranking in PSB, ranking in PSB का मतलब ये हुआ कि जो भी रैंक है, रैंकिंग इन पीएसबी से आप ये सीधा सीधा समझिए कि आप जो भी interview देने जा रहे हैं उसका रैंक क्या है अभी फ़िलहाल में। और दूसरा, इसके साथ मैं एक और चीज़ बता दूं कि आप as a assistant manager join कर रहे हैं तो आप आगे आने वाले टाइम में कहाँ तक पहुँच सकते हैं। जैसे आपने असिस्टेंट मैनेजर से शुरू किया, then deputy manager, then manager, ये आपसे भी पूछा जा सकता है। तो ये आप पूरा एक जो हायरार्की है वो आप प्रिपेयर कर लीजिएगा, क्योंकि ये पूछा जाएगा कि आप छः सात जो नीचे से जहाँ पे आप ज्वाइन कर रहे हैं उसके ऊपर से आप पोस्ट का नाम बताइए। तो ये आप रैंकिंग ज़रूर याद कर लीजिएगा। और दूसरा कि आप मार्केट में आपका पीएसबी जो आपको खास करके प्रेफरेंस बैंक है वो किस पोजीशन में खड़े हैं बिजनेस करने में। अगला जो है सिडबी। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। Exim bank, world bank versus IMF, लगता दोनों एक ही जैसा है लेकिन डिफरेंस बहुत ज़्यादा है, तो दोनों में क्या डिफरेंस है। रिवाइज ऑल बैंक चेयरमैन, क्योंकि मैंने बता दिया कि इन्हीं एक सौ तीस टॉपिक से बाहर नहीं आएगा, मतलब नहीं आएगा। जितने भी बैंक के चेयरमैन हैं पीएसबी के, उन सबके आपके नाम याद रखने हैं ताकि कहीं भी कोई कन्फ्यूजन ना हो। कोई प्रेफरेंस बैंक जिसका बैंक ऑफ बड़ौदा हो, पंजाब नेशनल बैंक हो, उनसे पूछा जा सकता है कि आपके बैंक के चेयरमैन कौन है। खास करके एसबीआई का पूछ लिया जाए।
तो आप वो सब याद रखिए। अगला योजना से जुड़ा कुछ चीज़ देख लें, जो टॉपिक मैंने यहाँ पे प्रिपेयर किया है, स्वामित्व योजना क्या है, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, किसान सम्मान निधि जो छः हज़ार रुपये जाते हैं पर ईयर, उज्ज्वला योजना जिसमें एलपीजी कनेक्शन दिए जाते हैं, अटल पेंशन योजना, ये जो नॉन ऑर्गेनाइज सेक्टर है उनके लिए ये लाया गया था, नरेंद्र मोदी ने लाया था, तो इसके बारे में पढ़ लीजिएगा। P M J J B J J B Y scheme, Jeevan Jyoti Bima Yojana, पूरे इंडिया में, पूरे वर्ल्ड में सबसे कम रेट पे फोर थर्टी सिक्स रुपीज़ में ये योजना शुरू किया गया था कि आपको दो लाख का इंश्योरेंस मिलेगा। P M S B Y Suraksha Bima Yojana, Ayushman Bharat Yojana, P M J D Y scheme. मैं सबका एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ क्योंकि टाइम बहुत कम है और आपको टॉपिक का लिस्ट देना है, तो सिर्फ टॉपिक का लिस्ट दे के देन मैं दस दस पंद्रह पंद्रह टॉपिक को अच्छे से क्लियर करवाता चलूँगा सारे स्कीम भी। P M Svanidhi scheme, P M E G P, Pradhan Mantri employment generation programme scheme, difference between I P O and F P O, ये अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा। I P O और एफ पी ओ में क्या डिफरेंस है। वुमेन एम्पावरमेंट स्कीम, खास करके जो गर्ल्स हैं वो इसको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करके जाए, क्योंकि आप जब अब एक बैंकर बनेंगी तो आप वुमेन को कैसे एम्पावर कर, करेंगे एज ए बैंकर, क्योंकि आप भी एक फ्रंट वर्कर ही हैं, पब्लिक डीलिंग जॉब है बैंक, तो आप कैसे वुमेन को एम्पावर करेंगी तो आपको पता होगा, तो वहाँ आपसे अगर क्वेश्चन होता है तो आप अच्छे से एक्सप्लेन करेंगी। जीएसटी काउंसिल, जीएसटी के बारे में अच्छे से पढ़ लीजिएगा, कब आया था, क्या था, कैसे था, क्या रेट चलते हैं, सब कुछ। गवर्नर ऑफ आरबीआई, खास करके पिछले पांच गवर्नर और दो तीन पिछले गवर्नर ने रिजाइन क्यों किया, खास करके रघुराम राजन, उर्जित पटेल, इन सब के पीछे क्या रीज़न थी, उस रीज़न को पढ़ के जाइएगा। आपको वहाँ पे कोई डिस्कशन के लिए नहीं बुलाया जा रहा है, सिर्फ वो छोटा सा रीज़न जानना चाहते हैं कि आप अवेयर हैं कि नहीं है इकोनॉमिक्स से, कि उन्होंने उनके रिजाइन करने के पीछे की वजह क्या थी, बस वो। Sukanya Samriddhi scheme, universal banking, universal banking सुनने में नया लग रहा होगा बट ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। P S L percentage in P S B, जो मैंने वही बताया था प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग वाला, कि इसमें सेवन फोर्टी परसेंट होता है और इसमें सेवेंटी फाइव परसेंट होता है, क्यों ये डिफरेंस है ये आप पढ़ के जाइएगा, और क्या वजह है और इसमें आपका परसेंटेज क्या क्या है। नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं, यूपीआई भीम पे, जो कि आप लोग डेली करते हैं। Online payment from button phone, अभी हाल फिलहाल में आरबीआई, वही सब मैंने कहा ना कि आरबीआई के आपको नोटिफिकेशन देखते रहना है। हाल फिलहाल में आरबीआई एक नया फीचर्स लेके आया है जिससे कि जो बटन फ़ोन होते हैं उससे भी ऑनलाइन पेमेंट हो सकते हैं, तो वो ये है। Credit card versus debit card दोनों में क्या डिफरेंसेस हैं, ninety six number question. Three problem of farmer, फार्मर के तीन प्रॉब्लम, क्योंकि आप रूरल एरियाज में भी आपको पोस्टिंग मिलेगी, ज़रूरी नहीं है कि सारे सारे लोग जो है वो अर्बन में ही रहेंगे या सिटी में ही रहेंगे। कुछ लोगों को रूरल एरियाज में भी मिलेगी, वहाँ पर फार्मर्स होंगे, उनकी प्रॉब्लम्स को आप कैसे समझेंगे और फिर उनका कैसे सोल्यूशन देंगे। तो प्रॉब्लम्स आप कम से कम पाँच प्रिपेयर करके जाइएगा, मैंने यहाँ तीन ही लिखा है। Latest policy of RBI, RBI को आप वॉच करते रहिए अच्छे से, उसके नोटिफिकेशन को अच्छे से कि क्या उसके पॉलिसी जा रही है। डिमोनेटाइजेशन सक्सेस और फेलियर, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है। ये जानबूझ के जो पैनल मेंबर है वो आपको फंसाने के लिए पूछते हैं कि डिमोनेटाइजेशन हुआ था वो सक्सेस था या फेलियर था। तो आप दोनों पढ़ लीजिएगा अच्छे से कि सक्सेस था कि फेलियर्स था। Why prefer bank account over post office account, क्योंकि पोस्ट ऑफिस में भी तो अकाउंट खुलते हैं, तो बैंक अकाउंट में ही लोग क्यों खुलवाएं, उसका आपको एक रीज़न देना होगा, valid reason. RTI in banking, क्योंकि आप बैंक में जा रहे हो, अभी तक आप आरटीआई मांग रहे थे, अब कल को आपसे भी आरटीआई मांगा जाएगा, तो आरटीआई के बारे में अच्छे से पढ़ लीजिएगा। आरडी वर्सेस एफडी क्या डिफरेंस है। नॉमिनेशन केस सिनेरियो, एक छोटा मोटा केस पूछते हैं, खास करके जो बैंकर हैं जो कि किसी भी बैंक से जा रहे हों तो वो ज़रूरी है पढ़ के जाइएगा। नॉमिनेशन केस बहुत इंपॉर्टेंट है। ये किसी अकाउंट होल्डर का डेमाइस हो जाता है, मतलब डेथ हो जाता है और उसमें नॉमिनेशन था ही नहीं, तो क्या प्रोसीज प्रोसीजर है कि फिर से नॉमिनेशन फाइल किया जाए या उसमें नॉमिनेशन उसमें रजिस्टर्ड किया जाए, क्या ये पूरा का पूरा सिनेरियो होता है, वो आप अच्छे से कर लीजिएगा। पीसीए प्रॉम्प्ट करेक्टिवनेस एक्शन, ये क्या होता है, इसमें अभी फ़िलहाल में कौन कौन से बैंक है वो बैंक के नाम आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। क्या क्या वजह होती हैं इनमें जाने की, ये भी आप पढ़ लीजिएगा। हिस्ट्री ऑफ बैंकिंग, आपका बैंक कहाँ से शुरुआत हुआ था, क्योंकि वो हिस्ट्री ऑफ बैंकिंग में पूछ ही देते हैं कभी कभी। Role of RBI governor versus role of finance minister, क्योंकि दोनों एक ही जैसे लगते हैं बट दोनों का रोल अलग अलग है, तो दोनों का आप रोल पढ़ लीजिएगा। मनी लॉन्ड्रिंग, मनी लॉन्ड्रिंग क्या होता है, NBFC non banking financial companies और बैंक, दोनों में क्या डिफरेंस है। एग्रीकल्चर अलाइड एक्टिविटीज़, ये ज़रूर पढ़ के जाइएगा क्योंकि इस बहुत बच्चों को नहीं पता होता कि एग्रीकल्चर अलाइड एक्टिविटीज़ होती क्या है। ऑथराइज्ड कैपिटल ऑफ नाबार्ड, जब आप नाबार्ड के बारे में पढ़ रहे होंगे तो उसका सब कुछ पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पे मैंने अलग से बना दिया कि आपको कैपिटल भी याद होना चाहिए। वो नाबार्ड का कैपिटल पूछ देते हैं कभी कभी, खास करके आरआरबी के परसेंटेज, आरआरबी में किसका कितना शेयर होता है वो आप ज़रूर पढ़ के जाइएगा, क्योंकि भले ये है आईबीपीएस का इंटरव्यू, लेकिन वो क्वेश्चन वहाँ से पूछ देंगे, क्योंकि आरआरबी तो है भी तो bank. Quad countries, quad countries वो चार कंट्रीज़ कौन कौन से वो पढ़ के जाइएगा। Indian neighbouring countries, Indian neighbouring countries का मतलब है कि उनके बारे में कुछ हद तक इन्फॉर्मेशन रखिए कि वहाँ पे कौन कौन से पेमेंट सिस्टम चलते हैं, क्या होता है, उनकी बैंकिंग कैसी है, आप ही के जैसी है कुछ अलग है, उनके जो सेंट्रल बैंक है वो कैसे हैं, किस पे बेस्ड काम करते हैं, ये सब कुछ। अबाउट योर सिटी स्टेट, ये तो कहना ही नहीं पड़ेगा, अपने सिटी स्टेट के बारे में अच्छे से। N A R C L, ये हाल फिलहाल में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया है, इसमें एसेट्स को ये जो कंपनी है वो बाई करके बैंकों से और इसको फिर मैनेज करती है अपने तरीके से, और जो भी यहाँ पे एसेट्स होते हैं उसको रिकंस्ट्रक्ट करके और उसको वापस लेके आती है एक स्टैंडर्ड एसेट्स की तरफ। टीडीएस छोटा सा चीज़ है, टैक्स डिडक्शन एट सोर्सेस, तो ये ज़रूर पढ़ लीजिएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। Indemnifier, ECGC, export credit guarantee corporation, letter of credit, RIDF, rural infrastructure development fund, ये ज़रूर आप कर लीजिएगा। Fiat money, your preference bank, NPA, जो भी आपका प्रेफरेंस बैंक हो, प्रेफरेंस बैंक का मतलब आपने अगर आप पंजाब नेशनल बैंक सबसे ऊपर रखा है तो उसका एनपीए प्रॉफिट सब कुछ, उसका क्या कंडीशन है अभी, वो प्रॉफिट में जा रहा है, लॉस में जा रहा है, डूबने वाला है या बहुत ऊपर तक जाने वाला है, वो सब आप अच्छे से एक बार स्टडी कर लीजिएगा दो तीन बैंकों का कम से कम ऊपर के लिस्ट से। Treasury bill, operation of twist, ये अमेरिका में हुआ था। ये क्या होता है, कैसे होता है सब कुछ, डॉलर वर्सेस रुपी, खास करके इतना जो डिफरेंस आ रहा है अभी, तो आपको dollar versus rupee, dollar versus rupee मतलब आपको कंपैरिजन नहीं करना है। ये जो इतना डिफरेंस आ गया है इकोनॉमी में कि एक डॉलर में इतने ज़्यादा रुपी होने लगे हैं, तो इसका वजह बताना है कि इससे कंट्री को लॉस है या प्रॉफिट है। ब्रिक्स कंट्रीज़ के बारे में, क्योंकि हमारा इंडिया भी शामिल है, तो उसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था, क्या था सब कुछ। फियर ऑफ फोरसी, फोरसी के फियर ऑफ फोरसी ये आपको देखने में नया लग रहा होगा, लेकिन टेंशन मत लीजिए, मैं आपको अपने वीडियोज़ में ये बता दूंगा कि फियर ऑफ फोरसी है क्या। फियर ऑफ फोरसी बैंक में हमेशा लगा रहता है। Money market versus capital market, क्या डिफरेंस है। How will you develop rural areas, अगर आपको रूरल एरियाज़ में पोस्टिंग दे दी जाती है तो आप कैसे उसको डेवलप करेंगे। All current affair related question, अब इसके अलावा जो भी करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन बच गए उसको आप प्रिपेयर कर लीजिएगा अच्छे से। जो लास्ट वाला इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैंने लिख दिया है last but not least, newspaper ज़रूर पढ़ के जाइएगा, खास करके interview के तीन चार पाँच दिन पहले के interview के दिन का भी। interview अगर आपका सुबह में है तब तो कोई इशू नहीं है, बट अगर दोपहर के बाद है तो आप ज़रूर पढ़ के जाइएगा न्यूज़पेपर, क्योंकि वो न्यूज़पेपर पढ़ते रहते हैं। और ख़ास करके जिस सिटी में आपका interview होगा उसी सिटी का न्यूज़पेपर उस दिन खरीद के और पढ़ लीजिएगा, ताकि एक आपको हेडलाइन पता रहे। वो अचानक से ऐसे ही मजाक मजाक में पूछ देते हैं कि आज का हेडलाइन क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि हेडलाइन क्या है। तो न्यूज़पेपर पढ़ना जारी रखिए, न्यूज़पेपर पढ़ना मत बंद करिए। तो ये एक सौ तीस क्वेश्चन थे और मेरी गारंटी है कि इसके बाहर से कोई भी क्वेश्चन नहीं आने वाला है। और जो भी कुछ अगर ऐसा लगेगा तो मैं इस चैनल पे आपको फिर से वो टॉपिक्स आके बता दूंगा, लेकिन इतना तो तय है कि इससे बाहर कुछ नहीं आने वाला है। और मैं जो इस चैनल पे बता दूंगा वो उसमें से ही क्वेश्चन आएंगे गारंटेड। तो बस आप सभी 130 टॉपिक्स देखिए और अच्छे से प्रिपेयर करना स्टार्ट कर दीजिए। चलिए आप सबको बहुत टाइम ना लेते हुए, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के बीच में, ताकि उनको भी ये टॉपिक्स के बारे में पता चल सके। चलिए तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और मैं धीरे धीरे आगे आने वाले टाइम में वो ये सारे टॉपिक्स क्लियर करवा दूंगा।